असलाम लेकम, उमीद करता हूँ, सब लोग बहतरीन होगे, नई वीडियो में आपका वैलकम है, और आज के वीडियो होने वाली है, अनना उन एपल पार्ट और जो मैसेज आता है जैना उन एपल पार्ट का आईफोन में, जब आप एक आईफोन पर्चीज करने जाते हो, तो वहाँ पर कुछ फून में जिनके एपल पार्ट होते हैं, एक या इसी चीज चेंज है, जिसका मैसेज पॉस्टिबली आईफोन के अबाउट सेक्शन में आ सकता हो, तो उसमें दो उसमें चीजे हैं, या जैनून एपल पार्ट का मैसेज होता है, या नॉन जैनून एपल जैनून एपल पार्ट का मैसेज होता है, उसके मार्केट ऐफेक्ट एफेक्ट से इसको डिसकस करेंगे आईज के वीडियो में, आप बाट का exponentर है, जीजेन इफ्रेंज पार्ट का मिलवन पार्ट पार्ट का उसका मतलब है, वह जो आइपुन जो रिपेर हुआ है, उसका जो怎么了 for example replace हूा है वह एपल सोर से हुआ एपल की official रहा होता है तो ठोन नोन इतनगे पर हमतिय को बोलते हैं ऐननः पर की रही है अनननने से इसको बोलते हैं अन्यॉंप सुप्षप करें के दिया कि कर लोकल दॉब तो लोकल बैटरी मेरा आइफून खराब हो गया है यहां पर तो एपल कोई कोई भी नहीं है पाकिसान के अंदर जाता हूं अपने बैटरी जो मुझे सबसे बेस्ट सूट करता है रिपेरिंग वाला उसके पास जाता हूं एक बैटरी बैटरी मेरे फून की रिप्लेस कर दो खराब होगी है तो जो बैटरी रिप्लेस करेंगा उसके बाद आईफून के अंदर एक मेसेज आ जाएगा अना बैटरी पार्ट का मैसेज आईफून के अंदर आना शुरू हो जाएगा तो इसमें डिसकस हो गया है तो अब यहां पर इंप्लिकेशन इसकी क्या है कि लोग अना अपर आपल पार्ट को जैनों अपर पार्ट दूनों को पर्चेस करने पसंद नहीं करते हैं मतलब फोर जैंब अलेवन है या ट्वैल है वह बहुत पुराना मोडल हो चुका है उसमें अब बैटरी एल्स कम आती हैं या उसके अंदर कैमरा रिप्लेस्मेंट या बैट नहीं जाला गया है जो रिप्लेस्मेंट लगा है उसके अंदर कोई ऐसा ऐसी दर इस नहीं गक्रती इस है वह शाई य हुई नहीं कि अ कि जैनुर एफट बात करने पंट मतलब है कि फून ठोट का जैनुर्टयमूір है वो की fault नहीं है उसको shop की पर स्वेचारे loss पर बेच रहे होते हैं मतलब अगर मेरे पास जैनोन एपल पार्ट का फून आ गया तो उसमें लोग कहते हैं यह fault है यह fault नहीं है बाई साब जैसे फून की बैटरी 80% है सर्विस पर नहीं है उसको भी लोग fault ही consider करते हैं 85 से सब्सक्राइब करने मोडल हो गए हैं इनकी बैटरी 80 82 हो तो समझ में आता है इंप्लिकेशन पर मैं बात करने इस लिए जरूरी समझता हूं कि आपको एक और इंप्लिकेशन की बात करता हूं कि बैटरी 100 के बारे में मुझे जब आइफून आना शुरू हुआ था इंपोर नए आना शुरू हो था जे भी आइफून या बड़ी कॉंटिटी में इंपोर्ट होना शुरू हुआ था तो आइफून की 100 परसंट बैटरी देखके लोग आता है यह बैटरी चेंज है लोग 100 परसंट बैटरी हल्थ से कत्राते थे एक्चूल में आज से 5 साल पहले चले तो लोग 100 बैटरी हल्थ देखकर कत्राते थे जब एपल ने बैटरी हल्थ वारा सिस्ट्म शुरू किया था आई यॉस के अंदर तो लोग 100 परसंट को बड़ी शौक से खरीते थे से जो इंपोर्टर नहीं जो बात करने को तैयारी जो इससे जो इंपोर्टर है ये इंपोर्टर नहीं जो बाहिर के सेलर्स हैं चाइना में होंग कॉंग में अमेरिका में वह फोर्स हो जाते हैं फून की बैटरी को कंसिस्टेंटली हंडर्ड पर रखने पर तो इसमें दो नमरियां बहुत होनी शुरू हो गई हैं आप लोगों के डिमांड की वज़ा से कस्टमर की डिमांड की है और्टिफिचली सोफिसे बैटरी यहल्थ भी होना शुरू हो गई है कॉरिया फौर एजेंबल एक मिसाल झाहां को पॉरिया से फून आते हैं आइफून जो कॉरिया से आते हैं वह बड़े साफ सुतरे होते हैं साफ जैसे डिबे से निकले हो लेकि बैटरी हल्थ उनकी 80 एक दिए का इंवार्मेंट बहुत क्लीन है गंदगी वहां पर नहीं है दस्ट वहां पर नहीं है तो वहां पर फुन ज्यादा गंदे नहीं होते या लोग बड़े डेलिकेट ली आइफून को यूज करते हैं अरिजिनल होते हैं 8082-83 होती है उनकी और बड़े शांदार होते हैं तो यहां पर क्या किया जाता है यह चायना में फॉर एजेंबल क्या किया जाता है उनकी बैटियल्थ देखा कि फून 10 हमें कम बैटियल्थ वाला फून चाहिए ही नहीं तो उसी तरह अब यह नया चकर शुरू हो गया है कि जैनुवन एपल पार्ट को भी लोग ऐसे दुसकारना शुरू हो गए हैं कि जैनुवन एपल पार्ट वाला फून भी नहीं खरीना जबकि वो एपल ने सारा कुछ किया ह है और अडीवी भी एपल का ही लगा है उस फोन में कुछ गडबड नहीं है अन नउन पार्ट हां एक मसला है मैं मानता हूं अन एपल पार्ट अननों कैमरा पार्ट अंन डिस्प्ले मैसेज अन बैटरी मैसेज वह आपने इस्यंवन इस से इशी हो सकता है ऑस की नहीं अप् जो टेली फोटो लेंज है वो नहीं चलता अनाउन पार्ट का ये नुकसान है कि अनाउन पार्ट अगर आप डलवाते हैं लोकली तो नहीं जो आई उसकी अपडेट राएगी उससे जो कैमरा इंप्रूब्मेंट्स होंगी वो इसको डिटेक्ट नहीं करेगा और एवेंच्छोली वो उसको डिसेबल कर देगा तो लेहाँसा एक मैसेज एक issue क्रवा रहे है लोगों की डिमांड पर उसीतरा लोग ये मैसेज भी रिमूफ हो जाता for your information message का जो इशू है वो भी रिजॉल्व हो जाता है थोड़े पैसे लगते हैं लगि मेरे फून में अगर जैनोन अपल पार्ट कर दो आर्टिफिशली फिर हम ले लेंगे क्यमरा मैं जो किसी में जैनोन अपल पार्ट का रहा है वह रिमूव कर वा दो फिर हम ले लेंगे लेंगे अगर जैनों अपल पार्ट आ तरहाएं प्रिएंगे में छल्टन कुए खरीद पाकिसान की जो जो मार्केट है और इसमें एसा इश्यू नहीं है, उसको इश्यू ना बनएं, लोगों को मजबूर ना करें कि फून को मौडिफाई करके, जा ही öz Fellow जब फून मौडिवाई होगा तो असका adhesive जो गम लगी होती है जो फून को Pack करती है वाटर पैक करती है, वो कंपनी एऽल की तो लोग तो नहीं खरीद देंगे यहां पर पाकिसान में तो कोई भी खरीदेगा उनको तो आप से गुजारिश यही है कि फून जनवन हो उसको खरीद दें जनवन आपट का मैसेज खरीद लें ब böl इसनी असी काफिलें यहीसा नहीं यही 달 D डिस्प्ले मैसेज जो आ रहा है उसको रिमूव होना चाहिए फून को इलिगली खुलना ही नहीं चाहिए इलिगली का मतलब है कि एपल के इलावा फून कोई और खोले एपल का खुला हुआ फून एपल ने जो सर्विस किया है फून वो एकसेप्टेबल है लोकल जो रिपेर हुआ है वो एकसेप्टेबल नहीं है और जितना भी यह फून को बूस करके बैटरी उसको सोफितर कर देते हैं यह मैसेज रिमूव करना यह सारा लोकली खुल के होता है एपल खोलता नहीं है होफुली मेरी जो वीडियो थी इसकी आइडियोलोजी उसका जो आइडिया था आपको समझा गया होगा और आप प्रमोट करेंगे इस चीज को कि जैनुवन फून खरीदें मोडिफाई हुआ फून ना खरीदें सोफितत बैटरी हल्थ आर्टिफिशली चेंज हुई बुरी है और जो 802 बैटरी हल्थ है फून की जैनुवन वो अच्छी है उसको प्रमोट करें तो मिलते हैं अगली वीडियो में होफुली तब तक अब रहे सारा खयाल लगएगा अला हाफिज